तो हेलो एवरीवन, आपका एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। तो जितने भी यहाँ पे shahid kapoor के फैंस हैं भाई, उनके लिए एक और खुशखबरी यहाँ पे निकल के आ चुकी है, क्योंकि यहाँ पे shahid kapoor के पास एक और इतनी बड़ी मूवी दोस्तों हाथ लग चुकी है। भाई कमाल हो गया है, यहाँ पे फैंस का खुशी का ठिकाना नहीं होगा, मज़ा आ चुका है, पूरा पूरा यहाँ पे मज़ा आ चुका है, क्योंकि अब यहाँ पे shahid kapoor के हाथ में इतनी बड़ी बड़ी मूवीज़ है। क्योंकि देखो अभी यहाँ पे कौन कौन सी मूवी आनी और बाकी है shahid kapoor की। सबसे पहले देव, देव deva आएगी अपना जो Roshan Andrews के साथ में, फिर the immortal Ashwatthama से उनका नाम जुड़ रहा है, ठीक है, ये दोनों मूवीज़ तो हैं ही बड़ी। फिर यहाँ पे दोस्तों एक वेब सीरीज़ भी है फर्जी टू, ठीक है। एंड अब यहाँ पे जो मूवी का नाम जुड़ा है भाई, पांचों उंगलियां घी में और सर कढ़ाई में, सारी बड़ी बड़ी यहाँ पे प्रोजेक्ट shahid kapoor को दोस्तों मिले हुए हैं, उसमें कोई भी शक नहीं है। अब देखो हुआ क्या है, मैं स्टार्टिंग में बात खोलना चाहता हूँ, shahid kapoor के पास ये मूवी कैसे घूम के आई। आपने सूरज बड़जात्या का नाम तो सुना ही होगा, और shahid kapoor के साथ में उन्होंने 2006 में विवाह मूवी में काम भी किया। दोनों के अंदर अंडरस्टैंडिंग है, दोनों ने एक मूवी साथ में की है, और 2006 में यानी कि चार और चार अट्ठारह, अट्ठारह साल के बाद दोनों एक दूसरे से दोबारा से मिले। अब हुआ क्या है, यहाँ पे मैं आपको सारी बातें बताता हुआ चलता हूँ। देखो भाई, यहाँ पे सलमान खान के साथ में सूरज बड़जात्या अपनी मूवी अगली बनाने की कोशिश कर रहे थे, जिसका नाम था प्रेम की शादी। और ये मूवी काफ़ी टाइम से देखो पेंडिंग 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 में चल रही थी, क्योंकि बहुत टाइम से प्रेम की शादी का नाम सलमान खान साहब से जुड़ रहा था। और एक आ, मीडिया आ, वहाँ पे थी एंड पूरा इवेंट ही था, वहाँ पे सलमान खान एंड सूरज बड़जात्या दोनों ही खड़े थे। तो यहाँ पे कुछ बात हुई तो सलमान खान बोलते हैं कि अगला प्रोजेक्ट होने वाला है प्रेम की शादी। लेकिन फिर उसके बाद में ऐसा कुछ हुआ ही नहीं, ऐसा कुछ हमने सुना ही नहीं कि भाई प्रेम की शादी बन रही है, इसकी शूटिंग कब होगी वगैरह वगैरह। इस साल दिवाली पे आने की उम्मीदें थी, लेकिन वो अब इस साल एक भी मूवी सलमान खान की आने की कोई उम्मीदें हैं ही नहीं फिलहाल। लेकिन अब यहाँ पे सलमान खान को स्क्रिप्ट में कुछ यहाँ पे <clears throat> बताया जा रहा है कि थोड़ा सा अदल बदल करना था, लेकिन फिर भी ये वजह नहीं थी सलमान खान को ये मूवी ना करने की। भाई देखो यहाँ पे सलमान खान को अपने तरीके से यहाँ पे सोचना पड़ेगा, क्योंकि उनको चाहिए एक बड़ी बड़ी एक्शन मूवीज़, तो उनके जो एक हिसाब के एक एरिया में हो सकता है ये मूवी ना आती हो, और इसी वजह से सलमान खान ने इस मूवी को मना कर दिया हो। अब देखो, अब देखा जाए ये नहीं है कि सूरज बड़जात्या अब वो ना हो, सलमान खान ना हो तो मूवी बनेगी ही नहीं। वहीं सूरज बड़जात्या का भी एक अलग प्लान चल रहा था कि भाई मैं अब बड़े स्टार्स को ना लेके एक मतलब एक जो अच्छे खासी फिफ्टी प्लस जो स्टार्स हैं उनको ना लेके एक मैं यंग एज लड़कों को लूं, जैसे कि लाइक shahid kapoor. और जो इनकी स्क्रिप्ट है वो स्क्रिप्ट यहाँ पे थोड़ी सी एक मासूमियत वाली है, थोड़ा सा यहाँ पे फेस दिखाना पड़ेगा एक भोला भाला छोटा बच्चा वाला।
और इसी वजह से उनको काफ़ी टाइम से shahid kapoor जो है पसंद आ रहे थे इस रोल के लिए, लेकिन वो जब तक नहीं बोल रहे थे जब तक वो सलमान खान के साथ अटैच थे। लेकिन सलमान खान के साथ में जब सलमान खान ने मना करा या इन्होंने मना या कुछ भी बात हुई, तो उसके बाद में shahid kapoor के पास में इन इन दोनों की यानी कि भाई मीटिंग वीटिंग हुई, ये दोनों ये पास में गए, उनके बातचीत हुई होगी। तो अभी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यहाँ पे बताया जा रहा, बॉलीवुड हंगामा ने इस बात की जो है भाई घोषणा की है कि दोनों को साथ में देखा जा रहा है, कई कई जगह देखा गया है, लेकिन दोनों के अंदर अंडरस्टैंडिंग अच्छी है, यानी कि सूरज बड़जात्या और shahid kapoor की बात कर रहा हूँ, दोनों के अंदर अंडरस्टैंडिंग अंडरस्टैंडिंग अच्छी है, दोनों काम कर चुके हैं, दोनों का एक अलग पहले का यहाँ पे दोस्ताना है, उसमें कोई शक नहीं है कि भाई एक नए एक्टर के साथ में अगर कोई काम करता तो यहाँ पे थोड़ा सा खिंचाव होता कि भाई कैसा होगा, क्या मेरी बात को समझेगा, क्या कैसे करेगा, उसमें यहाँ पे कुछ भी नहीं है। यहाँ पे तो सीधा है कि भाई स्क्रिप्ट सामने है, आप यहाँ पे पढ़ो और सीधा आप यहाँ पे बताओ कि आप ये मूवी करोगे या नहीं करोगे। देखो यहाँ पे मैं एक बात और बता दूं कि shahid kapoor अभी Roshan Andrews की मूवी deva की शूटिंग में जो है बिजी हैं, उनकी मूवी अभी शूटिंग चल रही है, उसमें बिजी हैं। अब वो शूटिंग, अब वो जो मूवी है यानी कि deva movie यहाँ पे भाई अक्टूबर में, अक्टूबर के फर्स्ट हाफ में, फर्स्ट मतलब फर्स्ट वीक में रिलीज़ करने की तैयारियां चल रही हैं, ठीक है। अब उसकी शूटिंग लगभग लगभग ज़्यादा टाइम उसका बचा नहीं है, मे बी मे बी एक आध महीना होगा फिर रैपअप हो जाएगी शूटिंग। उसके बाद में अब यहाँ पे shahid kapoor के हाथ में अगर PREM KI SHAADI वो करते हैं तो यहाँ पे सूरज बड़जात्या ने उनको मे बी मे बी टाइम तो दिया ही होगा कि भाई चलो तुम इसकी शूटिंग ख़त्म कर लो, या फिर ये भी बताया जा रहा है कि भाई लगभग लगभग एक महीने का टाइम shahid kapoor को दिया है कि एक महीने के अंदर अंदर यानी कि इसी महीने के लास्ट में, मार्च के लास्ट में सूरज बड़जात्या को वो हाँ और ना बोलेंगे कि भाई मैं इस मूवी को करूँगा या नहीं करूँगा। अगर वो करते हैं तो वेल एंड गुड है, क्योंकि भाई इतनी बड़ी मूवी है, मुझे नहीं लगता कि जिस भाई विवाह मूवी आई थी इतना ज़बरदस्त दोस्तों कंटेंट था, बहुत बढ़िया चली थी, और मुझे लगता है कि shahid kapoor के हाथ में अगर ये मूवी आई है तो ये उनकी किस्मत से आई है, वरना और भी स्टार्स भरे पड़े हैं बॉलीवुड में, किसी और के पास भी वो चले जाते, लेकिन नहीं गए। तो मुझे अच्छा लगा कि भाई shahid kapoor के हाथ में अगर ये मूवी आ गई घूम फिर के, तो कहीं ना कहीं भाई स्क्रिप्ट अच्छी होगी, किस्मत, देखो जब किस्मत दरवाज़ा खटखटाती है तो किसी को बताती नहीं है। यहाँ पे एकदम से shahid kapoor का जो एक स्टारडम है शायद खो गया था कहीं ना कहीं, वो दोबारा से मुझे आता हुआ दिख रहा है। तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया, देखो इतनी बड़ी बड़ी मूवीज लोगों की यहाँ पे नहीं हिट हो रही है, लेकिन shahid kapoor की यहाँ पे अगर मूवी हिट हो चुकी है तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया, तो ये देखो एक अलग ही इशारा है उनके जो है करियर की तरफ। और मुझे लगता है कि shahid kapoor PREM KI SHAADI अगर यहाँ पे भाई आ चुका है प्रपोजल, तो मुझे लगता नहीं है कि वो मना करेंगे। फिलहाल ये है कि shahid kapoor ने अभी यहाँ पे कुछ भी कहने और सोचने को अपने एक स्टॉप लगा दिया, यानी कि अभी उन्होंने कुछ भी नहीं कहा है सूरज बड़जात्या को। और तो और अभी वो चुप हैं, अभी वो I think so मुझे लगता है कि वो सोच रहे होंगे कि यार इतने बड़े एक्शन जॉनरा जो चल रहा है उसके अंदर एक तरीके का कोई शादी मटेरियल सीन जाने वाला है, मूवी जाने वाली है, तो क्या ही हाल होना है, सारी चीज़ें सोच समझ के होंगी। लेकिन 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 सूरज बड़जात्या का अपना एक वर्जन है भाई, सूरज बड़जात्या की अपनी एक अलग ऑडियंस है, बहुत प्यारी ऑडियंस है, बहुत अलग ऑडियंस है और पब्लिक समझती है कि भाई सूरज बड़जात्या कोई एक्शन मूवी वगैरह तो बनाते नहीं है, हमेशा वो जब भी बनाई है उन्होंने पारिवारिक मूवी बनाई है और सारी बेहतरीन चली है। सलमान खान के साथ में मैंने प्यार किया, हम साथ साथ हैं एंड हम आपके हैं कौन, प्रेम रतन धन पायो एंड अलग बात करें तो एक विवाह ऐसा भी shahid kapoor के साथ में विवाह, इतने सारे कंटेंट उन्होंने बनाए हैं और सारे ही ज़बरदस्त रहे हैं। तो इसमें तो कोई शक ही नहीं है कि ये मूवी फ्लॉप होगी। नहीं भाई, कहानी जो होती है सूरज बड़जात्या की वो एक्चुअली में एक हीरो होती है, बाकी जो एक्टर होते हैं वो तो उस कहानी के सिर्फ ए, एक किरदार होते हैं, मेन होती है कहानी। आप कोई सी भी मूवी ले लो, प्रेम रतन धन पायो ले लो, सबकी कहानियां दोस्तों ज़बरदस्त थी। हम साथ साथ हैं, हम आपके हैं कौन, विवाह, क्या ज़बरदस्त कंटेंट थे भाई। देखो सूरज बड़जात्या यहाँ पे अगर कोई मूवी लेके आते हैं ना तो भाई प्रेम रतन धन पायो आप कब समझ रहे हो कब आई थी मूवी भाई, 2015 में मूवी आई थी प्रेम रतन धन पायो। उसके बाद में अभी तक सूरज बड़जात्या कहीं से कहीं तक भी कोई सी मूवी लेके नहीं आए। अब आप ये समझ लो कि 8-9 साल के बाद में सूरज बड़जात्या का दोबारा से प्लान हुआ है कि भाई एक आ, मैं जो है मूवी बनाऊं। और देखो स्क्रिप्ट लिखने में नौ, आठ या नौ साल लग गए। अब मूवी का कंटेंट आप 8-9 साल अगर कोई एक मूवी की स्क्रिप्ट लिखी जाएगी उसके बाद में जब वो बनेगी तो भाई आप खुद सोचो ना क्या मूवी होगी। और shahid kapoor ने अगर इस स्क्रिप्ट को पढ़ा है तो कहीं ना कहीं भाई मुझे लगता है कि, और वैसे भी सूरज बड़जात्या ने बोला है कि पहले जो स्क्रिप्ट थी मैं उस स्क्रिप्ट में थोड़ा बहुत चेंजिंग कर रहा हूँ और अब मैं एक मतलब एक कम एज के लड़कों के साथ, कम एज के स्टार के साथ ही काम करना चाहूँगा। ये सूरज बड़जात्या का खुद का कहना है। तो मुझे उम्मीद है कि shahid kapoor इस बात को मना तो नहीं करेंगे और करना चाहिए भाई। देखो हर तरीके की मूवीज़ करनी चाहिए, ये नहीं कि अगर एक्शन जॉनरा चल रहा है तो उसी तरीके से हम उसमें ढल जाए। नहीं भाई, थोड़ा सा टेस्ट अलग करो। जैसे कि शाहरुख खान ने जवान और पठान के बाद डंकी में किया था, भले ही कलेक्शन डाउन इतनी नहीं हो पाई, हज़ार करोड़ नहीं हो पाई, लेकिन फिर भी 400, साढ़े चार सौ करोड़, 500 करोड़ अगर मूवी पहुंची तो भाई वो एक हिट के टैग में पहुंच चुकी थी। तो फिलहाल दोस्तों बताओ नीचे कमेंट में shahid kapoor की इस मूवी के लिए आप कितना एक्साइटेड हो, shahid kapoor को ये मूवी करनी चाहिए, मुझे नीचे कमेंट में जरूर बताओ। तो मिलता हूँ आपसे अगले किसी वीडियो में, एंड thanks for watching.